मां मां एक ऐसी बैंक है जहां आप हर भावना और दुख जमा कर सकते हैं, और पिता जो है वो एक ऐसा क्रेडिट कार्ड है जिनके पास बैलेंस ना होते हुए भी सपने पूरे करने की कोशिश जरूर है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 30 जून के इस विशेष एपिसोड में। आप सभी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं भी देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 30 June 2023 है और दिन शुक्रवार का है। आज के विशेष उपाय में गणेश जी के किस मंत्र में छिपा है कमजोर याददाश्त का इलाज, ये इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। बने जरूर रहिएगा ताकि ये जो मंत्र है इसके बारे में कुछ विशेष बातें हैं वो आपको मालूम चल सके। पंचांग की बात करते हैं तो संवत 2080 का आषाढ़ शुक्ल पक्ष चल रहा है। द्वादशी तिथि रहेगी, विशाखा नक्षत्र दोपहर के चार बज के दस मिनट तक रहेगा, जिसके बाद में अनुराधा नक्षत्र आरंभ होगा। तुला राशि का चंद्रमा आज के दिन सिर्फ और सिर्फ सुबह के दस बज के बीस मिनट तक है, जिसके बाद में वृश्चिक राशि का चंद्रमा है। तो इसके कारण इसी बेसिस पर आज सभी प्रेडिक्शंस भी आपको दिए जाएंगे। तो वहीं राहुकाल की बात करें तो आज के दिन सुबह के साढ़े दस बजे से बारह बजे तक राहुकाल का समय है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त, कोई भी यात्रा करनी है तो उसके लिए सुबह के सात बज के बाईस मिनट से दस बज के बाईस मिनट है। ऐसे में उत्तर दिशा में की हुई यात्राएं शुभ, फलदायी, लाभकारी सिद्ध होंगी, पर पश्चिम दिशा और नैऋत्य दिशा यानी कि साउथ वेस्ट, इस दिशा में अगर यात्रा कर रहे हैं तो थोड़े संभल जाइए। तो वहीं दिशाशूल दोष परिहार के लिए जौ का उपयोग करते हुए फिर अपनी यात्रा आरंभ कीजिएगा। अब बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आश्रय योग, गज केसरी योग, सम योग, वैशी योग, पर्वत योग, सरल योग और विमल योग का आपको साथ मिल रहा है। आप में से जो नहीं जानते हैं उनको ये आज जानकारी दे दूं कि आज के दिन यानी कि 30 जून के दिन हम दिल्ली में आप सभी से मिलने के लिए उपस्थित हैं। तो वहीं 1 और 2 तारीख को आप सभी से मिलने के लिए रायपुर आ रहे हैं। आपकी जो भी जटिल से जटिल समस्या हो उसका समाधान आपकी कुंडली में छिपा है। बात इतनी सी है कि एक सही इंसान, एक मार्गदर्शक जब आपकी कुंडली को देखता है तो आपको आपका मार्ग प्रशस्त कर सकता है, आपके संघर्ष से सफलता की सीढ़ी बन सकता है।
आपके हाथ पकड़ करके आपको सफलता की चोटी तक पहुंचा सकता है। बात इतनी सी है कि आपको सिर्फ और सिर्फ यह निर्णय करना है कि क्या कुंडली के माध्यम से आप अपनी सफलता तक पहुंचना चाहते हैं या जो मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत के बलबूते थोड़ा और समय लगा करके देखना चाहते हैं कि कहां पहुंचते हैं। यहां पर इस चीज को नहीं कह रहा हूं कि मेहनत नहीं करते हुए भी एक मार्गदर्शक आपको सफलता दिला सकता है। बात यह है कि सालों साल मेहनत करने के बावजूद जब सफलता नहीं मिलती तो कई लोग हार मान जाते हैं, पर एक सही मार्गदर्शक का वहीं पे कर्तव्य है कि उस इंसान को हार ना मानने दे, उस इंसान को बताए कि सफलता कहां छुपी है, जिस रास्ते पर चल रहा है क्या वो रास्ता सही है या नहीं है। फिर वो चाहे नौकरी से खुद का बिजनेस स्टार्ट करने की हो, सोच है, पर इस सोच को बुलंद करने का जो जज्बा है वो एक मार्गदर्शक आपको देता है। चाहे जिंदगी में जटिल से जटिल समस्या क्यों ना हो, शादीशुदा हैं पर दाम्पत्य जीवन में परेशानियां हैं, एग्जाम्स पास कर लिए हैं पर कंफ्यूज्ड हैं कि कौन सी स्ट्रीम चूज करें, आगे बढ़ना चाहते हैं पर रास्ता नहीं मिल रहा, इन सभी समस्याओं का समाधान आपकी स्वयं की कुंडली देगी। बात इतनी सी है कि आपको इन नंबर्स पे कॉल करके स्वयं के लिए अपॉइंटमेंट बुक जरूर करना होगा। अब बात करते हैं लाख रुपए की। आप में से बहुत सारे लोग हैं, उनको सड़क पर जब गिरे हुए रुपए मिलते हैं तो जमीन पर गिरा हुआ जो सिक्का है वो मिलना कुछ अलग ही बात कहता है, क्योंकि इसका संबंध सीधे आध्यात्मिकता के साथ में जोड़ा जाता है। प्रतीकात्मक तौर पर अगर बात की जाए तो धन का अर्थ शक्ति है और मूल्य है। इसका संबंध इतिहास के साथ भी है क्योंकि ये एक से दूसरे तक पहुंचती है। आइए बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। अब यहां पर सबसे पहले ये बात बता दूं, सुबह के दस बज के बीस मिनट पर वृश्चिक राशि में चंद्रमा जाएगा, तो इसके कारण इसी के बेसिस पर आज सभी प्रेडिक्शंस किए जाएंगे। शुरुआत करते हैं मेष राशि से, तो मेष राशि के लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा होगा। मित्र तारा का सात तो अष्टक वर्ग में 37 डॉट्स होंगे। ओवरऑल सिचुएशन 80% यहां पर आपके लिए सपोर्टिव बन जाएगी। एट्थ हाउस का चंद्रमा है जरूर, पर फिर भी 80% सपोर्ट के साथ में यह जरूर कहूंगा कमाई के अंदर आज के दिन परेशानी नहीं देखने को मिलेगी। रिश्ते लोगों के साथ में बढ़िया बने रहेंगे, पर सिर्फ और सिर्फ पुरानी बातों को सोचेंगे, पुराने लॉसेस को याद करेंगे, कहीं ना कहीं पे किसी की बातों को याद करके अपना दिन खराब कर सकते हैं। तनाव जो है बिना किसी बात का लेना स्वयं की सेहत पर भी असर डालेगा, तो वहीं काम पर भी आपके असर डाल सकता है, तो इससे थोड़ा बच करके रहिएगा।
यहां पर यह जरूर कहूं कि जो खेती-बाड़ी करने वाले लोग हैं वो अगर ये एपिसोड देख रहे हैं तो आज के दिन मान करके चलिए कि आज के दिन बाजार में जाने पर आपकी फसल का सही दाम मिलना, फसल बहुत अच्छे से उगना या कहीं ना कहीं पे गवर्नमेंट से, सरकार से रिलीफ फंड मिलना, इससे आपकी काफी समस्याएं जो है उसका समाधान संभव हो सकता है। यहां पे यह भी कहूंगा कि, कि जो गृहिणियां हैं, होम मेकर्स हैं, हाउसवाइफ्स हैं, उनके लिए आज का दिन कहीं ना कहीं अपनी मदर इन लॉ के साथ में, सासू मां के साथ, अपने बच्चों के साथ यहां पर कुछ गड़बड़ा सकता है। आप कहना कुछ चाहते हैं, मतलब कुछ और निकाला जाएगा, या आप शांत भी रहेंगे तो उसका भी गलत मतलब निकाल करके आपके साथ में गुस्सा हुआ जा सकता है। तो इसके लिए हर चीज को बैलेंस करते हुए तो चलना ही पड़ता है, पर आज के दिन बैलेंस करने के बावजूद भी लोग आपसे खफा हो सकते हैं। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए आज के दिन सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है। 33 डॉट्स अष्टक वर्ग में आपको यहां पर और पॉजिटिविटी प्रदान कर रहे हैं, पर प्रत्यारी तारा का जो साथ है ये कहीं ना कहीं पे आज के दिन नेगेटिविटी जरूर पुश करेगा। तो ऐसे में 75% दिन आपके लिए यहां पर पॉजिटिव है, जिसके कारण सबसे पहले सेवेंथ हाउस आपके बिजनेस पार्टनर्स को रिप्रेजेंट करेगा, आपकी मैरिड लाइफ को रिप्रेजेंट करेगा, आपकी पार्टनर को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहां पे ये कहेंगे कि उनके साथ में ट्यूनिंग, बातें, कहीं ना कहीं पे प्रॉफिट जो है वो आज के दिन आपको जरूर देखने को मिलेगा। अच्छी बातें भी होंगी, रोमांस भी पनपेगा, पर यहां पर एक चीज से आपको सावधान रहना है, वो है चिकनी चुपड़ी बातों से। कई ऐसे लोग, या तो फिर ये कहूं जिन पे बहुत भरोसा करते हैं, उन्हीं से आज के दिन आपको नुकसान मिल सकता है। ये इसके कारण कह रहा हूं क्योंकि प्रत्यारी तारा का साथ कहीं ना कहीं पे भ्रमित करने का काम करेगा, और वहीं पर जहां पर रुपए नहीं देने हैं आपके हाथ से, वहां पर रुपए दिलवा करके आपको लॉस दिलवा सकता है। बात इतनी सी है, पहले बताने का उद्देश्य यह है कि ये गलती ना करें। अगर व्यवसाय की बात करें, नौकरी पेशा लोगों की बात करें, तो यहां पर आज के दिन शानदार सफलताएं छुपी है। हर कोशिश आज के दिन आपकी अप्रिशिएट की जाएंगी। अगर मंथ एंड आपकी कोई मीटिंग होने वाली है तो यहां पर भी आप मान सकते हैं कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से परफॉर्म करने का मौका मिलेगा, बहुत अच्छे से प्रेजेंट करने का मौका भी मिलेगा, और कहीं ना कहीं पे सीनियर्स की आंखों में अपने आप के लिए रिस्पेक्ट बढ़ती देखेंगे। गृहिणियों की बात करें तो यहां पर खास तौर पे जो भी गृहिणी आज के दिन बिजनेस करती है, ये कहूं कि क्लाउड किचन चलाते हैं, छोटे-मोटे काम करके अपनी साइड इनकम बनाते हैं, उनके लिए आज का दिन शानदार है। आप मान करके चल सकते हैं कि कोई बड़ा ऑर्डर मिल जाए या तो फिर लोगों के बीच में प्रशंसा जो है वो आपके काम के अंदर और निखार ला सकती है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8।
अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए सबसे पहले तो आपका जो राशि भाव है वहां पर बन रहा है बुध आदित्य योग। उसके बाद में सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा जो है वो आपके लिए रिकवरी मोड ऑन कर रहा है, जो साथ में यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक परेशानी है। सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा होने के बावजूद, बुध आदित्य योग बनने के बावजूद यहां पर विपत तारा और अष्टक वर्ग में सिर्फ और सिर्फ बेसिक 19 डॉट्स हैं, जो आज के दिन 50% ही आपको पॉजिटिविटी दे पाएंगे। पर अब बात है स्ट्रगल से अपने आप को बेहतर बनाने की। आज के दिन यह जरूर कहूंगा कि मूड रिफ्रेश्ड है, कहीं ना कहीं पे अंदर जो जज्बा है, आग है, वो भड़क रही है। अब इसके कारण दो चीजें हो सकती हैं, या फिर खुद का नुकसान कर सकते हैं या फिर अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। तो इसके कारण यही कहूंगा, राशि भाव में बुध आदित्य योग बनने से होगा क्या, कॉन्फिडेंस मिलेगा और लड़ने की हिम्मत मिलेगी। हर काम के अंदर सफलता से पहले कुछ ना कुछ जूझना जरूर पड़ेगा। यहां पर किसी किसी इंसान के साथ में बहुत ज्यादा गर्मा गर्मी भी हो सकती है, बातों बातों में कुछ ऐसी चीजें भी कही जा सकती है जो नहीं कहनी, पर फिर भी यह कहूंगा कि ऐसा होने के बावजूद आज के दिन लोगों के बीच में क्लैरिटी, अच्छी इनकम, अच्छी यानी कि कमाई आपको देखने को मिलेगी, तो यहां पर भाग्य का साथ भी मिलेगा। खास तौर पे सरकार के साथ में कोई लेन देन करने जा रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा कि कोई भी इलीगल बात ना करें। बाकी सेहत के अनुसार बहुत अच्छा दिन है। यहां पे यंगस्टर्स जो हैं आगे बढ़ करके अपने कैरियर में आज के दिन ग्रोथ देख सकते हैं। कहीं ना कहीं पे जिस न्यूज का इंतजार कर रहे थे वो न्यूज आपको मिल सकती है। दिन 50% पॉजिटिव है, पर फिर भी यहां पर आपके लिए चीजें बन रही हैं। उपस्थिति यहां पे यह कहें कि परिस्थितियां बन रही हैं, पर बात इतनी सी है कि थोड़ा संयम रख करके आगे बढ़ना है। कहा जाता है ना कि आसानी से अगर सफलता मिले तो वो सफलता को बहुत ज्यादा अच्छे से नवाजा नहीं जाता, उसको बहुत ज्यादा वैल्यू नहीं की जाती। पर जब किसी चीज के पीछे खून और पसीना बहा जाए तब उस सफलता का मजा अलग है। आज यही चीज आपके साथ में है। यहां पर कोशिश कीजिएगा आज के दिन कि रेड कलर का इस्तेमाल आप जरूर करें और शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 5। अब बात करते हैं कर्क राशि की, तो आपके लिए यहां पर फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, वधतारा का साथ और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। यहां पर आपको एक चीज कहना चाहूंगा कि सिर्फ और सिर्फ 20% सहारे के साथ दिन बिताना है, तो यहां पर कामकाज के अंदर और धन का भी नाश संभव है। मन बड़ा अशांत रहेगा, तो वहीं सपनों की दुनिया में खोए रहने से सिर्फ और सिर्फ स्वयं के रिश्तों में भी परेशानी देखेंगे। तो वहीं क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, उनसे आज के दिन खरी खोटी सुननी पड़ सकती है। इसका इस्तेमाल आज के दिन 110% करना है।
कहता हूं इस बात को समझिएगा कि आज स्ट्रगल जरूर है, कहीं ना कहीं पे मन मुताबिक चीजें नहीं हो रही, जो चीजें प्राप्त करनी थी वो नहीं मिल पा रही, लोग कमिटमेंट देकर के पीछे हट रहे हैं, पर इन चीजों को अपने आप पर असर मत डालने दीजिए। गुस्सा होकर अभद्र भाषा का प्रयोग करना, किसी के साथ में बहुत ज्यादा क्रोधित हो जाना, यह सिर्फ और सिर्फ ऑलरेडी नेगेटिव पोजीशन को और नेगेटिव लाने का काम करेगा। सोच समझ करके आगे बढ़िए, थोड़ा लॉजिकल रीजनिंग के साथ में आगे बढ़िए, प्रैक्टिकल होकर के आगे बढ़िए। फ्लेक्सिबिलिटी आज के दिन आपकी टेस्ट की जा रही है, तो इस एग्जाम में फेल मत होइएगा। शुभ रंग यहां पे रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं सिंह राशि की। फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, नेगेटिव चंद्रमा है, हमेशा कहता हूं आपको। साधक तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो यहां पर बनती है वो है 75% सपोर्ट की, पर फोर्थ हाउस का चंद्रमा है वो अपना इफेक्ट जरूर दिखाएगा और आज के दिन ये इफेक्ट आप अपने बिजनेस में देखेंगे, अपनी नौकरी में देखेंगे। रुपए पैसों का नुकसान होना, कोई बहुत ही महंगी या तो फिर इंपॉर्टेंट चीज का खो जाना, खराब हो जाना, यह आज के दिन परेशानी खड़ी कर सकता है। जो बैंकिंग सेक्टर में लोग हैं उनके लिए आज का दिन तो सबसे बड़ा दिन है। कहीं ना कहीं पे यह कहें कि मंथ एंड है, अपने टारगेट्स को पूरा करना है, उसके अंदर बहुत सारा समय ऑफिस में बिताना पड़ेगा। इसके कारण घर परिवार के अंदर नाराजगी, कहीं ना कहीं पे जो प्लान्स हैं उनका कैंसिल होना या फिर कमिटमेंट घर वालों को जो दे चुके थे उससे पीछे हटना पड़ेगा। और ये घर परिवार के अंदर तो स्थिति खराब करेगा ही, तो वहीं जब बात होगी आपके बिजनेस की तो वहां पे भी प्रेशर में बहुत ज्यादा अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे और हर किसी पर चिल्लाना, कहीं ना कहीं अभद्र भाषा का प्रयोग करना, सामने वाले को नीचा दिखाने की कोशिश करना, ये आपके लिए परेशानी खड़ी करेगा। अब बात आती है सपोर्ट क्या मिल रहा है हमें, तो यहां पे ये चीज बता दूं, कलीग्स के साथ में अगर सही तरीके से चले या सीनियर्स की गाइडेंस के साथ में चले तो आपको आर्थिक हानि होने से बचाया जा सकता है। यहां पर घर परिवार के साथ में रिश्तों को बेहतर तो करने की मैं यहां पे कोई भी आपको सुझाव नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि ऑफिस के अंदर आज आपका समय ज्यादा जाएगा। कहीं ना कहीं पे वहां पे मूड ऑफ होने से भी आपके घर परिवार पर उसका असर देखने को मिलेगा। पर जो सपोर्ट फैक्टर है, जो कहीं ना कहीं सहारा मिलना है, वो घर परिवार वालों से नहीं बल्कि दोस्तों से, कलीग्स से और अपने सीनियर्स से ही आज के दिन आपको प्राप्त होगा। यहां पर कोशिश कीजिएगा कि लाइट ब्लू कलर, आसमानी कलर जिसे कहते हैं, उसका इस्तेमाल करें। और वहीं एक छोटा सा उपाय, आज के दिन घर परिवार में जो कहीं ना कहीं परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं, आपकी भाषा जो है वो आज के दिन खराब हो सकती है। सबसे पहले सुबह के समय एक छोटा उपाय करना है, घर से जब बाहर निकलते हैं तो गुड़ जो है वो अपनी जीभ पर रख करके फिर बाहर निकलिएगा। और दूसरा उपाय, जब घर पर वापस आते हैं तब खाली हाथ मत आइएगा। चाहे रात की 2 बजे आते हैं, चाहे रात को 10 बजे आते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर खाली हाथ नहीं आएंगे। चाहे घर परिवार वालों के लिए चॉकलेट्स हो गई, कुछ खाने का सामान हो गया, कुछ ना कुछ लेकर के जरूर आइएगा।
शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर सिक्स। अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो आपके लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं, पर विपत तारा का साथ है। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 85% पॉजिटिविटी की है। और यहां पर खास तौर पे कहूं, थर्ड हाउस का चंद्रमा आपको फाइनेंशियल गेन देता है, बेटर प्लानिंग देता है, इन्वेस्टमेंट से लाभ देता है। तो आज के दिन कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, सोना चांदी खरीदना चाहते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, तो उसमें आपको फायदा जरूर देखने को मिलेगा। हैप्पी कोइंसिडेंसेस जिसे कहते हैं, लोगों का अपने आप साथ मिल जाना, पुराने बिसरे दोस्त जो हैं उनका साथ मिल जाना, फोन आ जाना, ये आज के दिन आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा। तो यहां पर थोड़े पेशेंस के साथ में अगर आगे बढ़ें तो यहां पर यह भी कहूंगा कि अपनी सोच से ज्यादा बेहतर सफलता, बेहतर कमाई आपको मिल सकती है। बस बात इतनी है कि कई बार हमें लगता है कि सामने वाला जो इंसान बातें कर रहा है हमारे साथ में, कुछ भी कहे जा रहा है, उसको सुनने की बजाय उसको वहां से निकाल देना या फिर स्वयं हट जाना बेहतर होगा। पर आज के दिन सामने कहूं कि तोप बैठी है और इस तोप को आपको अटेंशन देना होगा। अटेंशन देंगे तभी ये चीज सामने पॉसिबल हो पाएगी कि आपकी इनकम आज के दिन बहुत अच्छे से बढ़े। उस इंसान से अच्छे कमिटमेंट्स भी प्राप्त करेंगे तो वहीं पर कहीं ना कहीं वो इंसान इस तरीके की शॉपिंग करके, खरीदी करके आपके बिजनेस में कुछ ना कुछ ऐसी अच्छी चीज करके जा सकता है कि जिसको आप याद रखें। शुभ रंग जो है वो आज के दिन आपके लिए रहेगा पीच कलर। शुभ अंक रहेगा नंबर सात। अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का भी साथ है। ओवरऑल नेगेटिव को यहां पर और नेगेटिव सिचुएशन बनने पर फोर्स किया जाता है, तो अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स वापस उस समस्या से बाहर निकालने का काम करते हैं। कहीं ना कहीं पे एक दीवार है जो आपको उस नेगेटिविटी से बचाने की कोशिश करती है। यहां पर यह कहूंगा कि सिर्फ और सिर्फ आज के दिन इस पर काबू रखना है, अपनी भूख पर काबू रखना है। यहां पर भूख का मतलब खाना नहीं बल्कि चाह है, यानी कि मैं ये भी चाहता हूं, मैं वो भी चाहता हूं, मैं चाहता हूं मेरी कमाई इतनी हो। ये करने से सिर्फ और सिर्फ डिससेटिस्फैक्शन और ईर्ष्या पनपेगी। और ये नेगेटिव इमोशंस जैसे ही पनपते हैं तो उसके बाद में कितना भी कोशिश कर लीजिए सफलता हाथ नहीं लगती। जो ईर्ष्यालु इंसान होता है उसको सफलता नहीं मिलती, उसको सिर्फ और सिर्फ ठोकरें मिलती है। तो ऐसे में सबसे पहले इस इमोशन पर कंट्रोल पाइएगा। इसके अलावा अगर मैं कहूं तो आज के दिन परेशानी फिर नहीं देखने को मिलेगी अगर इस इमोशन पर आपने कंट्रोल पा दिया तो। घर परिवार का साथ मिलेगा। खास तौर पे यहां पर अगर ताऊजी हैं, चाचा जी हैं, इनका कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई सजेशन, इनकी हेल्प फाइनेंशियली या तो फिर कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस, वो आज के दिन आपको बड़ी प्रॉब्लम से बचा सकता है। कई बार ऐसा भी होता है कि आप कहीं इन्वेस्ट करने जा रहे हैं और कहीं कोई मिल जाता है या फिर किसी के कानों में खबर आ जाती है तो वो आपको आगाह कर देता है कि ऐसी गलती मत करना। यही चीज आज के दिन होने वाली है कि कोई ना कोई ऐसा इंसान देव रूप में आपको आकर के मदद कर दे।
यहां पर सेहत का थोड़ा ध्यान रखते हुए आगे बढ़िएगा। इसके अलावा चिंता की बात नहीं है, बस बात इतनी है कि इमोशंस को कंट्रोल में रखना है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा का होना, मित्र तारा का साथ होना, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स होना आज के दिन 100% आपके दिन को पॉजिटिव बनाते हैं। सांसारिक सुख सुविधाएं, दाम्पत्य जीवन में संतुष्टि, परिवार का पूरा साथ, समर्थन और प्रेम, ये तो मिलना ही है, तो स्वयं का कॉन्फिडेंस भी जागेगा। बड़ी बड़ी बातें ही नहीं बल्कि बड़े बड़ी बातों के साथ में बड़े बड़े एक्शन, बड़े बड़े कदम उठाने पर आज के दिन आप विवश होंगे। कहा जाता है कि इंसान कुछ बड़ा करने से पहले घबराता बड़ा है। वो घबराहट जो थी वो 12वें चंद्रमा के साथ में अब हट चुकी है, जो सोच थी वो हट चुकी है। अब बात है एक्शन की, और एक्शन आज के दिन आप जरूर लेंगे। कहा जाता है ना कि खुद पढ़िए, अपने आप चीजें सीखना शुरू करते हैं। बस बात यही है कि आज के दिन खुद पढ़िए, आपका कॉन्फिडेंस जो है, आपकी एक्सपर्टीज आज के दिन आपको डूबने नहीं देगी। यहां पर कोशिश ये करें कि परिवार के साथ में थोड़ा समय बिताएं, उनको कहीं बाहर घुमाने लेके जाएं, तो ऐसा करने से स्वयं भी रिलैक्स होंगे और परिवार वालों को भी एक रिफ्रेशमेंट जरूर मिलेगा, बेटर बॉन्डिंग मिलेगी। खास तौर पे घर में जो बच्चे हैं जिनकी शिकायत आप ये शिकायत करते हैं कि हमेशा टीवी देखते रहते हैं, मोबाइल में रहते हैं, दोस्तों के साथ में समय बिताते हैं, उनको लेकर के कहीं आसपास में ही घूमने जाइए। बॉन्डिंग बढ़ेगी तो वहीं अपने मन की बातें भी वो आपके साथ में शेयर करके आपकी काफी समस्याएं जो हैं उनको हल्का कर देंगे। आज के दिन कोशिश कीजिएगा कि pink colour, light pink colour का इस्तेमाल करें, रिफ्रेशिंग भी है और यहीं पर आपके लिए लकी भी है। शुभ अंक आज के दिन रहेगा आपके लिए इन्फिनिट 8 नंबर। अब बात करते हैं धनु राशि की। आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है और जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स हैं। सिचुएशन यहां पर 33% सपोर्ट की है, जिसके कारण कहीं ना कहीं आलस, हेल्थ में गिरावट, या फिर ये कहें कि सिर दर्द हो गया, बॉडी पेन हो गया, पैरों में दर्द हो गया, इन चीजों से परेशान होना पड़ सकता है। तो यहां पर यह भी कहूंगा कि कहीं ना कहीं घर में बहुत ज्यादा टेंशन है छोटे भाई या बहन की सेहत को लेकर के, तो इसके लिए कहीं ना कहीं जेबें ढीली जरूर करनी पड़ सकती हैं। जो एक्सपेक्टेड नहीं था वो एक्सपेंसेस आज के दिन सामने आ सकते हैं। तो यात्रा के प्लान्स जो थे, कहीं ना कहीं पे फैमिली के साथ में घूमना चाहते थे, अपने लाइफ पार्टनर के साथ में कहीं बाहर जाना चाहते थे, तो उन प्लान्स पर अचानक से एक एक्सक्लेमेशन मार्क लग जाएगा, क्या ये होगा या नहीं होगा। इन चीजों से थोड़ा संभलते हुए आज के दिन चलना है। सेंसिटिव ये समय ज्यादा है, तो वहीं पर सेंसिटिविटी खोने से कहीं ना कहीं रिश्तों में दरार आ सकती है, या फिर ये कहें गलतफहमियां पनप सकती हैं। इसे थोड़ा संभलते हुए आगे चलें तो आज के दिन को बेहतर बनाने की तरफ आप जरूर बढ़ेंगे।
यहां पर खाकी कलर का इस्तेमाल खास तौर पे आप सभी के लिए बहुत शुभ रहेगा, तो वहीं शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो आपके लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 21 डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए बन रही है 100% पॉजिटिव। यहां पर खास तौर पे कहूं, जो भी लोग इन्वेस्टमेंट कर बैठे थे, इंतजार कर रहे थे कि जो इन्वेस्टमेंट है वो वापस मिले, या फिर कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया था, किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया था कि यहां से पैसे आएंगे, ये प्रॉपर्टी वापस आएगी, तो आज के दिन कोशिश नहीं बल्कि ये कहूंगा कि 110% एश्योरिटी के साथ में जो आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किए हैं उसका पोजीशन जो है वो आज के दिन आपको मिल सकता है, उसकी खबर आपको मिल सकती है। यहां पर धन लाभ भी होगा। तो वहीं जो इंसान बाहर जाके कमाने के लिए जाने वाला है, शहरी सीमा से बाहर, कहीं ना कहीं पे जिनको पैसे दिए उनसे वापस लेने जाता है, तो उसको आज के दिन हार नहीं मिलने वाली, जीत ही जीत है, पैसे ही पैसे वापस लेकर के आएंगे। तो इससे आपको आज के दिन चिंता में नहीं पड़ना चाहिए। स्वास्थ्य में भी सुधार होगा, तो खास तौर पे कंपटीशन जो है परेशान करता है, आपके रास्ते में रोड़े अटकाता है, आपके रास्ते का कांटा है, तो वो कांटा आज के दिन आपके पैरों तले कुचल जाएगा। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए चॉकलेटी brown colour, dark brown colour. शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल 100% पॉजिटिव तो है ही, वहीं आपको मेंटल क्लैरिटी प्रदान करने वाला है। जो लोग सोच रहे हैं कि मुझे शिफ्ट करना है, मुझे जॉब ट्रांसफर चाहिए, मुझे जॉब चेंज करनी है, दूसरी कंपनी चाहिए, तो ये सभी जो इरादे हैं आज के दिन कॉन्क्रीट बनने शुरू करेंगे कि करना है या नहीं करना। ये जो मेंटल क्लैरिटी है ये आज के दिन आपको मिल सकती है, तो वहीं आपके कर्मों का फल जो है वो आज के दिन आपको जरूर मिलेगा। कहते हैं ना कि मेहनत जो है वो जाया नहीं जाती, यही चीज आज के दिन आपके साथ में है कि आपकी मेहनत जो है वो ऐसे ही वेस्ट नहीं जाने वाली। कोई पैसे दबा बैठा था, कोई पैसे नहीं दे रहा था, तो अपने आप ही अपने सामने से कॉल आ सकता है कि आपका पेमेंट जो ड्यू है वो क्लियर कर रहा हूं। यहां पर सफलता तो छुपी ही है, वहीं बहुत अच्छी फीलिंग या तो फिर ये कहें पॉजिटिवनेस आपके थॉट्स में, आपके बिहेवियर में ये भी देखने को मिलेंगी। आज के दिन कोशिश ये कीजिएगा, सुबह समय जब उठते हैं सबसे पहले पंद्रह मिनट जो है वो ध्यान कीजिएगा, मेडिटेशन कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि महादेव का नाम लें। कोशिश, मैं यहां पे ये नहीं कह रहा हूं कि करना ही है, पर कोशिश करने भर से पॉजिटिविटी हंड्रेड को थाउजेंड बनाई जा सकती है। यहां पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री।
अब बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में तो चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है जो ओवरऑल कंफ्यूजन ही नहीं बल्कि फाइनेंशियल ड्रेनेज भी देगा। तो अष्टक वर्ग में 30 डॉट्स ओवरऑल आज के दिन आपको सिर्फ और सिर्फ 33% सपोर्ट देने वाले हैं। यहाँ पे खास तौर पे जो भी इंसान कसिनोज में जाता है, सट्टा खेलता है, कहीं ना कहीं पे ट्रेडिंग करता है, उसको यहां पर आगाह कर दूं कि आज के दिन जेब से पैसे लगाने पड़ सकते हैं। जो कमा रहे थे वो हाथ से फिसल सकता है। इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, गौर फरमाइएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं भाग्य का साथ नहीं बल्कि लॉजिकल होकर के, बहुत ही ज्यादा ड्रिवन होकर के आप स्वयं के पैरों पर कुल्हाड़ी मार सकते हैं। ऐसे समय में संतान के साथ में मतभेद होना, कहीं ना कहीं जीवन साथी के साथ में किसी बात पर बहस हो जाना, यह परेशानी और बढ़ा सकता है। यहां पर चाहे हम व्यवसाय की बात कहें, चाहे हम नौकरी पेशा लोगों की बात कहें, टेंशन में अपना दिन गुजारेंगे। एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और रिजल्ट्स उसके मुताबिक नहीं मिलेंगे, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको डिप्रेशन में डालने का काम कर सकती हैं। ऐसे समय में स्वयं को पॉजिटिव रखें और जो है उसको स्वीकारने की कोशिश करें। यही आज का मूल मंत्र है दिन का, स्वीकारना। चीजें जो है उनको स्वीकारिए, उनमें कैसे बेहतर कर सकते हैं उसकी कोशिशें करते रहिए। यहां पर आपको एस्ट्रोलॉजिकल राय नहीं बल्कि प्रैक्टिकल राय दे रहा हूं। यह सजेशन है, माने तो बेहतर होगा, ना माने तो जैसा दिन है बताया हूं उसके साथ में आपको आमना सामना करना ही पड़ेगा। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। गणेश जी के कौन सा मंत्र है जिसमें कमजोर याददाश्त का इलाज छुपा है? तो हिंदू धर्म में गणेश जी को बुद्धि का देवता माना जाता है। सबसे प्रथम पूज्य गणेश जी की पूजा से ना ही सिर्फ घर में सुख समृद्धि है और शुभता भी आती है, बल्कि व्यक्ति के व्यक्तित्व में भी निखार लाते हैं गणपति बप्पा। तो गणेश जी के मंत्र का जाप करने से व्यक्ति को प्रखर बुद्धि और तेज याददाश्त, इसका आशीर्वाद प्राप्त होता है। और इसके अलावा और भी कई ऐसे लाभ हैं जिनसे आप अभी अज्ञात हैं। तो चलिए जानते हैं गणेश जी के उस मंत्र का राज, उस मंत्र का अर्थ, उस मंत्र के जाप से मिलने वाले लाभ। मंत्र है वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। मंत्र सुना जरूर होगा। वक्रतुंड महाकाय का अर्थ है घुमावदार सूंड और विशाल शरीर। सूर्यकोटि समप्रभा, इसका अर्थ है 1 लाख सूर्यों के समान। निर्विघ्नम कुरु मे देव, इसका मतलब है बिना किसी बाधा के। और सर्व कार्येषु सर्वदा जब यह कहा जाता है, इसका अर्थ है कि कार्य शुभता के साथ संपन्न हो। यानी कि इस मंत्र का अर्थ है गणेश भगवान जिनकी सूंड घुमावदार है, जिनका शरीर विशाल है और जिनके तेज एक लाख सूर्यों के समान है। मेरी कामना है कि आप मेरे सभी काम बिना किसी बाधा के शुभता के साथ में पूरे कीजिएगा। यह मंत्र एकमात्र ऐसा मंत्र है जिसके प्रयोग किसी भी देवी देवता के पूजा पाठ में, अनुष्ठान में, शुभ कार्य में हमेशा किया जाएगा और इसी कारण से श्री गणेश का यह मंत्र जो है वो अचूक माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस मंत्र का महत्व ना ही सिर्फ धार्मिक बल्कि आयुर्वेदिक दृष्टि से भी अधिक है। आयुर्वेद में इस बात का उल्लेख मिलता है कि इस मंत्र का अगर रोजाना ध्यान लगा करके सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के लिए ही जाप कर लिया जाए तो इससे याददाश्त तेज होती है। आयुर्वेद इस बात को मानता है कि इस मंत्र की मूल ऊर्जा व्यक्ति को मानसिक रोगों से बचाती है और स्ट्रेस हो, डिप्रेशन हो, भूलने की बीमारी हो, ये जो समस्याएं हैं इनसे छुटकारा भी दिलाती हैं। ये मंत्र भय, शंका, निराशा, दुर्भावनाएं इनको नष्ट करता है और इंसान के मन मस्तिष्क में पॉजिटिविटी लाता है, पॉजिटिव थॉट्स लाता है। वहीं जब धार्मिक दृष्टि से बात की जाए तो उसके अनुसार इस मंत्र के जाप से गणेश जी के साथ साथ मां सरस्वती की कृपा भी आपको प्राप्त हो सकती है। आशा करता हूं कि आज ये जो आपको बताया हूं, इस मंत्र का राज बताया हूं, इसका मतलब बताया हूं, आपकी याददाश्त को तेज करने का इलाज बताया हूं, इसको आप अपनाएंगे। ना ही सिर्फ आप बल्कि बच्चों को भी बताएंगे। घर में हर किसी के साथ में इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर किसी के साथ में ये कुछ बातें जो है उनको बांटा जा सके। मेरी कोशिश यहां पर यह होती है कि जो ये बातें हैं मैं हर किसी को बता सकूं, पर मुमकिन नहीं है कि हर किसी तक पहुंचा जा सके। तो ऐसे में आप सभी से ये रिक्वेस्ट हो सकती है कि जब आपको कोई चीज अच्छी लगती है, कोई बात की हुई अच्छी लगती है, तो उसे शेयर जरूर कीजिए। ऐसा करने से होगा क्या, जो मेरी मेहनत है जो आप सब तक पहुंचनी चाहिए, सिर्फ आप सब तक नहीं बल्कि लाखों लोगों तक पहुंच पाए, हर किसी को ये बातें मालूम जरूर हो। हमेशा की तरह प्रार्थना तो आप जानते ही हैं, बस एक ही करता हूं आप सभी के लिए कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।